नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में देखिए अपन लोग चर्चा करने वाले हैं विद्यालय प्रबंध का अगला जो बिंदु है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर, और एक अपन लेंगे स्टेट ओपन स्कूल। सबसे पहले अपन जानेंगे BSER के बारे में, यानी board of secondary education Rajasthan Ajmer. माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए शुरू में जब प्रत्येक राज्य में एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना यानी गठन करने का जो विचार आया था, वो विचार क्यों आया था कि माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए परीक्षा प्रणाली में क्या हुआ, सुधार करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की थी। यह अच्छा प्रश्न बनता है कि ये विचार भारत सरकार के मन में कब आया यानी कब बनाया, तो 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को। अच्छी तरीके से इस बात को नोट कीजिएगा। मद्रास विश्वविद्यालय है, वहाँ के कुलपति थे तात्कालिक यानी उस समय के श्री लक्ष्मण स्वामी मुदालियर, ठीक है, उनको इस आयोग का अध्यक्ष बनाया गया था। माध्यमिक शिक्षा आयोग जो बनना था, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है, तो इसके पहले क्या है कि एक योजना बनती है, एक आयोग गठन होता है पाँच सात व्यक्तियों का, उसका एक अध्यक्ष होता है। तो अध्यक्ष कौन थे? लक्ष्मी नारायण लक्ष्मी स्वामी मुदालियर, जिसके कारण इसे मुदालियर आयोग के नाम से भी जाना जाता है। अच्छा प्रश्न ये बनता है यहाँ पर परीक्षा की दृष्टि से कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड बनाने के लिए कौन से आयोग का गठन किया गया, तो मुदालियर आयोग। कब किया गया? तेईस सितंबर उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट देखिएगा, इस आयोग के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। यह बना था तेईस सितंबर उन्नीस सौ बावन को और उन्नीस सौ तिरपन में मुदालियर आयोग के द्वारा अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी, जिसमें यह है सिफारिश की गई थी कि प्रत्येक राज्य में एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड स्थापित किया जाए। कि प्रत्येक राज्य में यानी माध्यमिक शिक्षा में गुणवत्ता लाने के लिए तो यह कार्य हुआ था, और उसी के लिए इन्होंने कहा कि प्रत्येक राज्य में एक माध्यमिक शिक्षा बोर्ड बनना बहुत ही जरूरी है। तो इस आयोग की सिफारिशों के आधार पर ही राजस्थान में क्या है कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन, देखो उन्नीस सौ बावन से चली सरकारी योजना है ये, और उन्नीस सौ सत्तावन हो गए यानी पाँच साल बीत गए, विधानसभा में ये पारित हुआ और एक अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को सरकार के द्वारा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना की मंजूरी मिल गई थी। क्योंकि जहां पर केंद्र सरकार जो नियम कानून बनाती है तो राज्य सरकार को मजबूरन मानना ही पड़ता है उस नियम कानून को। कई विद्यार्थी ये भी पिछले दिनों में कह रहे थे कि नई शिक्षा नीति हो सकता है गहलोत सरकार ने माने, ऐसा कभी नहीं हो सकता। केंद्र सरकार का कोई भी विधेयक, कोई भी कानून है वो राज्य सरकार को मानना पड़ता है।
तो ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में राजस्थान सरकार में मतलब राजस्थान की विधानसभा में मंजूरी मिल जाती है। और इसके आगे है कि इसी अधिनियम के तहत 4 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को सबसे पहले जयपुर में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान स्थापित किया गया था। पहले पूछा जा सकता है कि सर्वप्रथम राजस्थान में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना कहाँ हुई, वहां पर पहला ऑप्शन आपको अजमेर मिलेगा और आप बिना सोचे समझे टिक करेंगे और 100% गलत होगा। ध्यान रखिएगा, जयपुर में था। राज्यपाल की अनुमति मिल गई थी। जुलाई 1961 में इसे क्या कर दिया गया था, अजमेर स्थानांतरित कर दिया, यानी इसका ट्रांसफर कर दिया। शुरू में तो बोर्ड का स्वयं का कोई भवन नहीं था, यानी बिल्डिंग नहीं थी, तो वह एक नजरबाग की कोठी नाम की एक मतलब बिल्डिंग थी, उसमें संचालित होता था। फिर वो कम से कम 12-13 साल चला था। उन्नीस सौ तिहत्तर में स्वयं का एक बहुत ही भव्य भवन बनकर के तैयार हो गया, जो वर्तमान में है। इसमें वर्तमान में वो संचालित है। ये बहुमंजिला भवन जो स्थानांतरित है उसमें वहां पर इसको बदल दिया। पहले नजरबाग की कोठी में चला था यह अजमेर में, और उन्नीस सौ बहत्तर में वर्तमान में जो बहुमंजिला आप भवन देख रहे हो ना, वो उन्नीस सौ तिहत्तर में बनकर के तैयार हुआ था। इसका उद्देश्य क्या है? राजस्थान में माध्यमिक शिक्षा पद्धति को अधिक से अधिक वैज्ञानिक और प्रगतिशील ढंग से विकसित करने हेतु इसकी स्थापना की गई है। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा पद्धति को पद्धति में गुणवत्ता लाने के लिए, उसमें वैज्ञानिक ढंग से प्रगतिशील यानी आगे से आगे विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए रुचि जागृत करना, उनका मूल्यांकन करना। विद्यार्थियों के मन में एक डर होता था पहले कि दसवीं में बोर्ड है, आजकल तो कोई डर ही नहीं है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का संचालन और संगठन, मतलब इसमें सदस्य कैसे क्या होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रत्येक बिंदु को ध्यान से समझिएगा और ध्यान से लिखिएगा। एक अध्यक्ष होता है, ये गैर सरकारी होता है, ध्यान रखना, सरकार इसको नियुक्त करती है तीन साल के लिए। उपाध्यक्ष सहित पदेन सदस्य सात होते हैं। विधानसभा अध्यक्ष के द्वारा मनोनीत दो सदस्य होते हैं। राज्य सरकार के द्वारा मनोनीत सत्रह सदस्य अलग से होते हैं। प्रतिष्ठित सह आवरण सदस्य मतलब एक दो विधायक भी होते हैं, उनको भी इनके सदस्य के रूप में गिना जाता है। और अक्टूबर 2018 में राज्यपाल जो है उन्होंने बोर्ड की सदस्य संख्या बढ़ा करके पहले 36 थी, अब पाँच और बढ़ा दी, यानी इकतालीस है। अच्छा प्रश्न ये बनता है कि वर्तमान में बोर्ड में सदस्यों की संख्या कितनी है, तो इकतालीस है। और दूसरी बात, ये एक इसमें अगर अपने अध्यक्ष और जोड़ देंगे टोटली बयालीस होंगे। ध्यान रखना इस बात को, टोटली सदस्य कितने होंगे, बयालीस होंगे। अगर अपन इसको अध्यक्ष और सचिव को सभी को अगर कन्वर्ट कर देते हैं ना, अध्यक्ष को और जोड़ देते हैं, टोटल कितने हो जाते हैं इसमें, बयालीस सदस्य होते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है, नोट कीजिए। अब कुल सदस्य कितने हैं, सचिव सहित या अध्यक्ष सहित बयालीस सदस्य हैं, ठीक है। कई बार क्या होता है, कई पुस्तकों में सचिव का नाम नहीं लिखते हैं तो कई बार अध्यक्ष का नहीं लिखते हैं, क्योंकि अध्यक्ष का और सचिव का लफड़ा यूं रहता है कि सचिव तो होता है वो तो सरकारी कर्मचारी होता है आर एस कैटेगरी का और आर एस कैडर का, अध्यक्ष होता है वो मतलब ऐसे नियुक्त किया जाता है, एक राजनीतिक पोस्ट समझ लीजिए आप उसको। तो बयालीस सदस्य होते हैं। अच्छा प्रश्न बनता है, ध्यान दीजिएगा हर एक पर एक अध्यक्ष, अध्यक्ष सहित उपाध्यक्ष सहित पदेन सात सदस्य, विधानसभा के अध्यक्ष के द्वारा दो मनोनीत, राज्य सरकार सत्रह और दो विधायक होते हैं ये, प्रतिष्ठित सह आवरण ये लिखा हुआ ना ये। अब इनकी कुल संख्या हो गई है बयालीस, ठीक है। पुरानी पुस्तक में हो सकता है छत्तीस मिले आपको। इनका कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। वर्तमान में बोर्ड के अध्यक्ष जेरोली हैं, ध्यान रखिएगा, अभी तक कोई नया नहीं बना है। और सचिव मेघना चौधरी हैं, आई थिंक वही हो सकती हैं, अगर मुझे ठीक से याद नहीं है तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा सचिव के बारे में। बोर्ड अध्यक्ष गैर सरकारी व्यक्ति होता है, ये आपको मैंने पहले ही बता दिया है। बोर्ड का उपाध्यक्ष होता है ना, वो पदेन सदस्य माध्यमिक शिक्षा निदेशक आयुक्त होता है, ये ध्यान रखना। ये माध्यमिक शिक्षा निदेशालय बीकानेर में है, उसका जो मतलब सचिव होता है ना, वो इसका ही सचिव उपाध्यक्ष माना जाता है। कौन माना जाता है इसका उपाध्यक्ष? कौन होता है? माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का माध्यमिक शिक्षा निदेशक का सचिव। बोर्ड का सचिव राज्य सरकार के द्वारा प्रतिनियुक्त आरएस पद का मतलब एक आरएस कैडर का अधिकारी होता है। कई बार आईएएस भी हो सकता है, ये मत डरना आप लोग कि वहां पर आईएएस लिखा हुआ मिल जाए कोई पुस्तक में। मूलतः तो क्या होता है कि ये राज्य सरकार के अधिकारी होते हैं तो आरएस होता है, परंतु कई बार क्या हो जाता है कि आईएएस को भी लगा देते हैं। ये बात इतनी है कि सरकारी होते हैं। बोर्ड सचिव किसी भी अधिवेशन में उपस्थित होने तथा बोलने का हक रखता है, परंतु उसे मत देने का हक नहीं है। मतलब कोई बोर्ड के अंदर मीटिंग हुई और उस मीटिंग में मतलब कुछ नियम कानून कायदों में फेरबदल किया, वो उसके सामने बोल तो सकता है लेकिन उसमें मत नहीं दे सकता है, मत देने का अधिकार उसको नहीं है। सचिव बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी होगा, अधिवेशनों का एजेंडा तैयार करता है सचिव जो होता है बोर्ड का, वो उसका संचालन भी करता है और उसका मुख्य कार्य यही होता है कि एजेंडा बनाना, उसको ठीक से संचालन करना, उसकी मॉनिटरिंग करना। बोर्ड की गणपूर्ति है वो कुल सदस्यों में कम से कम एक तिहाई होने जरूरी है। देखिए बयालीस सदस्य मैंने आपको बताए थे, तो बयालीस में तीन का भाग दे दीजिए, चौदह सदस्य या तेरह सदस्य होना तो बोर्ड की मीटिंग आयोजित की जा सकती है। बोर्ड सचिव किसी भी अधिवेशन में उपस्थित होने तथा बोलने का हक रखता है, लेकिन उसे मत देने का हक नहीं है। बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिवेशन वो अपन ने पीछे पढ़ लिया, वही है। अब आगे देखिए, बोर्ड का अध्यक्ष बोर्ड का प्रशासनिक अधिकारी होता है। उसका यह कर्तव्य होता है कि अधिनियमों को निष्ठापूर्ण पालन करवाना, यानी अधिनियम जो बनते हैं उसका, और अधिवेशन बुलाना और उनकी अध्यक्षता करना। अध्यक्ष का तो यही काम होता है, राजनेता तो यही काम करते हैं। अधिवेशन में बोर्ड या फिर समिति के जो सदस्यों की कुल संख्या में कम से कम एक तिहाई यानी तैंतीस प्रतिशत सदस्य उपस्थित है। मैंने आपको बता दिया है चौदह सदस्य या तेरह सदस्य समथिंग। बोर्ड का अधिवेशन वर्ष में दो बार होगा। फरवरी और मार्च का जो अधिवेशन है वो वार्षिक अधिवेशन कहलाएगा। ये अच्छा कथन है, नोट कीजिएगा कि बोर्ड का वार्षिक अधिवेशन कब होगा, फरवरी और मार्च में। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा प्रकाशित करियर परामर्श परामर्श के लिए सामग्री है वो 2014 में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड करियर परामर्श सामग्री के नाम से चार प्रकार की मार्गदर्शिका प्रकाशित की जाती थी, यानी चार प्रकार की परामर्श सामग्री है वो बोर्ड है वो प्रकाशित करता था। अब देखिए कौन कौन सी थी वो चार प्रकार की, ये भी नोट कीजिएगा, अच्छे प्रश्न है यहाँ पर। एक तो दिशा, एक गार्गी, एक प्राइम और एक दृष्टि। दिशा जो होती है वो शैक्षिक और व्यवसायिक अध्ययन की मार्गदर्शिका होती है, शैक्षिक और व्यवसायिक। गार्गी जो होती है वो बालिका शिक्षा के लिए प्रोत्साहन योजना की मार्गदर्शिका होती है। और प्राइम जो होती है वो होती है निजी क्षेत्र जो होता है उसमें रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाने की मार्गदर्शिका। और दृष्टि जो होती है वो रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाने की मार्गदर्शिका होती है। ये चार मार्गदर्शिकाएं बोर्ड के द्वारा प्रकाशित की जाती है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के कार्य क्या क्या होते हैं, यानी वो क्या क्या काम करेगा, तो देखिए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड एक स्वायत्तशासी संस्था है, सभी को पता है, और इसके संपूर्ण कार्यों के लिए सरकार के द्वारा मनोनीत अध्यक्ष आर एस श्रेणी का एक अधिकारी सचिव के रूप में जिम्मेदार होता है। जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का सचिव होता है ना, वो मतलब एक प्रशासनिक अधिकारी होता है। वो दसवीं बोर्ड की परीक्षा करवाती है, वो सामान्य होती है। एक प्रवेशिका का मतलब संस्कृत डिपार्टमेंट जो चलता है ना उसको बोलते हैं। शुरू शुरू में हमें भी ये बड़ा कंफ्यूज हुआ था कि ये प्रवेशिका क्या होती है, परंतु पूछने पर पता चला। तो आपको भी कोई कंफ्यूज हो तो आप पूछ लिया करो, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। बारहवीं बोर्ड में भी वही है, सामान्य और वरिष्ठ वरिष्ठ उपाध्याय, इनकी परीक्षा करवाना। अब आजकल एक नया लफड़ा और दे दिया बोर्ड को, आरटी दो हजार नियम के नियम नियमानुसार शिक्षा मंत्रालय के तत्वाधान में भी अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट या आरटेट का आयोजन भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड करता है। सभी को पता है अच्छी तरीके से, इससे तो सब वाकिफ हैं, भुगत भोगी भी है। पाठ्यक्रम निर्माण, ये नौ से बारह तक का पाठ्यक्रम का निर्माण तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड करता है, लेकिन पुस्तकों का मुद्रण और वितरण कार्य है वो पाठ्य पुस्तक मंडल जयपुर के द्वारा किया जाता है, जो मैंने पिछले वीडियो में कॉन्सेप्ट क्लियर किया था। कक्षा नौ से बारह तक के पाठ्यक्रम का निर्माण, समय समय पर पाठ्यक्रम में बदलाव, समाज और राष्ट्र हित को पाठ्यक्रम में जोड़ना, नवाचार पक्षों को जोड़ना तथा एनसीईआरटी की सलाह देने का कार्य भी करता है। ठीक है, विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा का आयोजन भी करता है ये। इसमें क्या होता है देखिएगा, ये परीक्षा विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग राजस्थान के द्वारा आयोजित की जाती है, जो कि BSER यानी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा परीक्षा ली जाती है। और यह परीक्षा दो स्तर की करवाई जाती है। एक तो राज्य विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा होती है, इसमें क्या होता है कि पात्रता कक्षा दसवीं में अध्ययन बालक जो कक्षा ग्यारहवीं में प्रवेश लेते हैं, जिनके दसवीं में पचास प्रतिशत अंक बने, उनसे उत्तीर्ण होते हैं, उनको पुरस्कार के रूप में चार हजार रुपये, द्वितीय पुरस्कार राशि दो हजार रुपये, उसमें उन्नीस बालकों का चयन किया जाता है। राज्य विज्ञान प्रतिभा खोज में कितने विद्यार्थियों का चयन किया जाता है, उन्नीस का, कितनी राशि दी जाती है, चार हजार और दो हजार, दो किस्तें होती है।
अब एक होती है राष्ट्रीय विज्ञान प्रतिभा खोज परीक्षा। इसमें एनटीएससी मतलब ये परीक्षा होती है दो स्तर पर होती है। प्रथम स्तर पर तो क्या होती है कि यह परीक्षा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा ली जाती है, जिसमें दो सौ चौंतीस विद्यार्थियों का चयन किया जाता है। कितने विद्यार्थियों का? दो सौ चौंतीस का। फिर पात्रता होती है दसवीं में अध्ययनरत और ग्यारहवीं में नौवीं कक्षा में जिसके पचपन प्रतिशत अंक आए हैं और जो दसवीं कक्षा में अध्ययन कर रहे हैं, उन वो बच्चे भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मतलब भाग ले सकते हैं। नेक्स्ट है कि द्वितीय स्तर की परीक्षा जो होती है ये एनसीईआरटी के द्वारा ली जाती है और इसमें प्रथम स्तर पर चयनित दो सौ चौंतीस जो सदस्य भाग लेते हैं उनमें चयनितों में को पीएचडी करवाने के लिए प्रति माह पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं, पीएचडी वगैरह आगे की पढ़ाई के लिए। भाषण प्रदर्शन, शैक्षिक प्रदर्शन, विचार गोष्ठी और परिसंवादों आदि का आयोजन की व्यवस्था वो भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा ही करवाया जाता है। नेक्स्ट है कि स्कूलों में मान्यता संबंधी भी कार्य करते हैं कि बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले, इस हेतु बोर्ड अपेक्षित मानदंडों और सुविधाओं को निर्धारण करके उनके आधार पर विद्यालयों का निरीक्षण और जांच के आधार पर उन्हें क्रमोन्नत और मान्यता प्रदान करता है, यानी मान्यता है वो भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के आधार पर ही मिलती है। श्रेष्ठ विद्यालयों को पुरस्कार भी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है वो प्रदान करता है। विद्यार्थियों हेतु सृजनात्मक प्रतियोगिता का आयोजन भी करता है। प्रकाश संबंधी कार्य, कक्षा नौ से बारह के पाठ्य पुस्तकों के पाठ्यक्रम के साथ साथ त्रैमासिक एक पत्रिका है, यह बहुत महत्वपूर्ण, बोर्ड जनरल इस पत्रिका का नाम है, यानी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा एक पत्रिका का प्रकाशन करवाया जाता है, वो क्या नाम है उसका? बोर्ड जनरल। और उसकी मतलब आवृत्ति क्या है? ये त्रैमासिक है, तीन महीने से एक बार निकलती है। ये छोटी छोटी बातें परीक्षा में आएंगी, ध्यान रखना। विद्यार्थियों हेतु शिक्षकों के लिए सृजनात्मक प्रतियोगिताओं का आयोजन भी करता है, मतलब विद्यार्थी और शिक्षक दोनों के लिए ये प्रतियोगिता परीक्षाओं का आयोजन करता है। अब इसने विद्यार्थी सेवा केंद्र भी खोले हैं। विद्यार्थी सेवा केंद्र संभाग स्तर पर स्थापित किए गए हैं। इनके द्वारा विद्यार्थियों को दो हज़ार एक से लेकर के अब तक अंक तालिका और माइग्रेशन प्रमाण पत्र उपलब्ध करवाए जाते हैं। वर्तमान में यह पूछा जा सकता है वर्तमान में कितने विद्यार्थी केंद्र हैं, तो बत्तीस विद्यार्थी केंद्र हैं, यानी विद्यार्थियों को वहाँ पर मार्कशीट मिलती है। ठीक है, अगर आपके नाम में, आपके पिता के नाम में, आपके डेट ऑफ बर्थ में कुछ फेरबदल करना हो तो आपको बोर्ड के कार्यालय ही जाना पड़ेगा अजमेर, अन्यथा आपको मार्कशीट तो इन विद्यार्थी केंद्रों में मिल जाती है। नाम तो मैंने यूं ही नहीं लिखे, बत्तीस हैं, बहुत ज़्यादा हो जाती है। अब इसकी समितियां, सात समितियां होती हैं, ध्यान रखें। ये बहुत ही महत्वपूर्ण। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का ध्येय वाक्य क्या है? सिद्धि भवति कर्मजा, सिद्धि भवति कर्मजा, रट लीजिएगा, अच्छा प्रश्न है। सिद्धि भवति कर्मजा, ये ध्येय वाक्य है। सात समितियां होती हैं इसमें, पाठ्यक्रम समिति, परीक्षा समिति, पाठ्यचर्या समिति, मान्यता समिति, मूल्यांकन समिति, वित्त समिति और एक अन्य। ये सात समितियां होती हैं। अब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं जाएगा। आप मोटी मोटी किताबों के चक्कर में पढ़ोगे तो आपकी मर्जी है, आप पढ़ सकते हो, कोई नहीं रोक टोक है, क्योंकि उनमें इतना इतना मैटर डाला हुआ है कि आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ से क्या प्रश्न पूछ सकता है। मैंने यहाँ पर बिल्कुल जो परीक्षा में पूछी जाने की जो बातें हैं ना, वही नोट किए हैं। फालतू की का कचरा मैं भी चाहता तो यहाँ पर डाल सकता था और आपको पागल भी बना सकता था। आराम से विद्यार्थी कोई भी पागल बना सकता है। अब अपन स्टेट स्कूल के बारे में पढ़ेंगे। Rajasthan State Open School मतलब खुला विश्वविद्यालय आपने सुना होगा, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय। वैसे एक स्कूल भी होते हैं। यह राजस्थान सरकार के द्वारा पंजीकरण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत शिक्षा की सर्वसुलभता और सहजता के लिए Rajasthan State Open School की स्थापना 21 मार्च 2005 को पहले ओपन स्टेट स्कूल की स्थापना है वो जयपुर में की गई थी 21 मार्च 2005 को। दूसरा इसका महत्वपूर्ण प्रश्न यही बनता है कि ये अधिनियम कब बना था? उन्नीस सौ अट्ठावन अधिनियम के तहत ये स्कूल खोले गए हैं कि जिससे कई बार क्या होता है कि आप लोगों को आई थिंक हो सकता है मजाक लगे, कई विद्यार्थी ऐसे होते हैं उनसे दसवीं परीक्षा पास नहीं होती है, सच्ची बात है ये। तो उनके लिए दसवीं परीक्षा बारहवीं की परीक्षा पास करवाने के लिए इन स्कूलों को खोलना पड़ा सरकार को। कामकाजी लोग भी इसमें आराम से अध्ययन कर सकते हैं। Rajasthan State Open School से बाहर मतलब स्कूल से बाहर सीखने के संसाधनों को औपचारिक मान्यता देने की युक्ति है। दसवीं और बारहवीं की परीक्षा हेतु न्यूनतम क्रम से चौदह पंद्रह वर्ष का कोई भी व्यक्ति है वो अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। आयु की इसमें कोई सीमा नहीं है, कोई बाध्यता नहीं है, साठ साल का आदमी भी दसवीं कर सकता है। पंजीयन राज्य भर के मतलब चार सौ इकतालीस संदर्भ केंद्रों में करवाया जाता है। इसके संदर्भ केंद्र पूछे जा सकते हैं कितने हैं, चार सौ इकतालीस मतलब सेंटर हैं, वहां पर आप इनका रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो अपना। विषय का चयन आप कर सकते हो, दसवीं में पंद्रह हैं, बारहवीं में बीस विषय हैं। इनमें से आपको किन्हीं पांच विषयों का चयन करके और परीक्षा देने की पूरी छूट, आप सिर्फ पांच विषय पढ़ने हैं आपको। दसवीं में पंद्रह हैं, बारहवीं में बीस हैं। ये भी अच्छा प्रश्न है, ऐसे छोटे छोटे प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं कि Rajasthan State Open School में दसवीं में कितने विषयों में से चयन किया जाता है, पंद्रह, बारहवीं में बीस। आर एस ओ एस के द्वारा परीक्षा में बैठने के लिए गणित और अंग्रेजी विषय की अनिवार्यता नहीं है। देखो कितनी छूट दी है सरकार ने, ये तो लेना ही नहीं है। सबसे मुश्किल जो कठिन जो सब्जेक्ट होते हैं विद्यार्थी जहां पर डरते हैं वो यही दो हैं जिसको खून की जड़ बोला जाता है, वो भी आप छोड़ सकते हो। फिर भी आप दसवीं की मान्यता है आपको, अगर इसे पास कर लेते हो तो आप दसवीं पास माने जाओगे। पाठ्यक्रम की सरलता और शिक्षा की सहजता के साथ साथ परीक्षा का लचीलापन स्टेट ओपन स्कूल की मुख्यतः विशेषता है। तनाव मुक्त रहें, विद्यार्थी अपनी सुविधा के अनुसार परीक्षा उत्तीर्ण कर सकता है। ओपन स्कूल से जुड़ करके अभ्यर्थी अपने ज्ञान और अनुभव का सुदृढ़ीकरण और संवर्धन कर सकता है। अब सुदृढ़ीकरण तो कैसा होता है पता नहीं है, परंतु दसवीं पास जरूर हो जाता है, वो तनाव मुक्त हो जाता है। कई बार होता है ना कि मैंने दसवीं पास कर ली, उसके ज्ञान का का प्रमाणीकरण होने पर जहाँ आत्मसंतोष मिलता है, वहाँ पर आत्मविश्वास भी बढ़ता है कि मैंने दसवीं कर ली है। होता है ना ऐसा? कई बार आपको गाँव में ऐसे मिल जाएँगे कई विद्यार्थी जो कि दसवीं पास नहीं हुई है और Open School से पास करने के बाद में मतलब वो बहुत खुश होते हैं। तो उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आपके ध्यान में हो तो किसी को बता दीजिएगा। Rajasthan State Open School के द्वारा जारी दसवीं और बारहवीं की जो प्रमाण पत्र है ना, वो केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा बीएसई और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान तथा अन्य जो बोर्ड है ना पूरे भारत में, उनके समकक्ष मान्यता है। रेलवे बोर्ड भी उनको चुनौती नहीं दे सकता है, सेना में भी नौकरी लग सकते हैं। देख लो, सब जगह मान्यता है इसकी, ऐसे फर्जी डिग्री नहीं है ये। सार्वजनिक परीक्षाएँ भी होती हैं, एक वर्ष में दो बार परीक्षाएँ होती हैं, पहली अक्टूबर में होती है और अक्टूबर नवंबर में, फिर मार्च से अप्रैल में होती है। दो बार परीक्षाएँ होती हैं। ये अच्छा प्रश्न है कि स्टेट Open School की परीक्षाएँ साल में दो बार कब कब होती हैं? अक्टूबर, नवंबर, मार्च, अप्रैल। एक बार पंजीयन करवाने के पश्चात उत्तीर्ण होने के लिए अभ्यर्थी को पाँच वर्ष में नौ अवसर मिलते हैं, यानी एक सब्जेक्ट को आप दो दो साल में तोड़ सकते हो। देख लो बात, नौ अवसर दिए जाते हैं, पाँच ही तो सब्जेक्ट लेने पड़ते हैं पंद्रह में से, दसवीं में और बारहवीं में बीस में से। इससे ज़्यादा और कौन से अवसर मिलने हैं? व्यक्तिगत संपर्क कार्यक्रम, अध्ययन में आने वाली समस्याओं का निराकरण करने हेतु विषय विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में वर्ष में एक बार पंद्रह दिवसीय यानी 25 दिसंबर से 8 जनवरी तक व्यक्तिगत संपर्क कार्यक्रमों का आयोजन सभी संदर्भ जो 441 संदर्भ केंद्र बताए थे ना आपने, उस संदर्भ केंद्र में आपको अगर कोई समस्या आती है पढ़ाई में तो आप वहाँ पर जाकर के 25 दिसंबर से 8 जनवरी तक वहाँ पर परामर्श ले सकते हो। देखो बहुत अच्छा प्रश्न है, काफी अच्छा प्रश्न है, गहराई का प्रश्न है। टीओसी अन्य मान्यता प्राप्त बोर्डों से उत्तीर्ण होने पर अधिकतम उत्तीर्ण दो विषयों एवं Rajasthan State Open School के अभ्यर्थियों के चार विषयों में क्रेडिटों का स्थानांतरण टीओसी का लाभ दिए जाने का प्रावधान भी है। उपलब्धियाँ क्या क्या हैं इसकी? Rajasthan State Open School में प्रारंभ से अब तक इतने विद्यार्थियों ने क्या कर लिया है, इस योजना से जुड़ गए, मतलब तीन लाख चौंतीस हजार सात सौ चौबीस अभ्यर्थी अब तक इससे दसवीं परीक्षा या बारहवीं की परीक्षा मतलब इस योजना का लाभ उठा चुके हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो माध्यमिक सत्र है उसमें चौवन हजार नौ सौ चौंतीस तियालीस, चौवन हजार नौ सौ तियालीस, उच्च माध्यमिक में तेईस हजार तीन सौ इक्यानवे, इस प्रकार से कुल अठहत्तर हजार तीन सौ चौंतीस अभ्यर्थी पंजीकृत हो चुके हैं, यानी अपना रजिस्ट्रेशन वो करवा चुके हैं। इसमें कोई खास बात नहीं है, बस यही है मुख्य मुख्य बात है। आपको मैं एक बार फिर से इस Open School की जानकारी दे देता हूँ, देखिएगा। इसका सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न तो ये बनता है कि ये किस अधिनियम के तहत ओपन हुए थे, मतलब शुरू हुए थे। तो पंजीयन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत खुले थे। पहला 21 मार्च 2005 को जयपुर में खुला था, ठीक है। और इसमें दसवीं में पंद्रह विषय हैं और बारहवीं में बीस विषय हैं। इनमें से आप सब्जेक्ट मतलब ले सकते हो। इसमें मौका कितना मिलता है, वो मौका भी आपको मैंने अभी पीछे बताया था कि मतलब पाँच साल में आपको नौ अवसर दिए जाएंगे पास होने के लिए, ठीक है। और आपकी अगर कोई समस्या आती है तो और गहराई में जाएगा तो अगला वो जो चार सौ इकतालीस संदर्भ के अंदर है उसमें 25 दिसंबर से लेकर के 8 जनवरी तक आप व्यक्तिगत संपर्क कर सकते हो विषय विशेषज्ञों से। और इनकी खूब अच्छी मान्यता है, रेलवे बोर्ड में, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के समकक्ष माने जाते हैं, वो सारी बातें हैं, प्रत्येक स्टेट में ये मान्य हैं। इसके संदर्भ के अंदर कितने हैं, चार सौ इकतालीस हैं, वो सारी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण इनकी बातें हैं और इसमें कोई फालतू में ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और स्टेट Open School आपको आराम से समझ में आए होंगे। किसी विद्यार्थी को कोई कंफ्यूज हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हो, अपने मित्रों तक भी शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।